नमस्कार, आप सभी का स्वागत है दलित टाइम्स में। आज की तारीख में हर कोई अपने हक के लिए लड़ रहा है। कोई समाज से लड़ रहा है तो कोई सरकार से। इसी तरह हम आपको बताएंगे आखिर क्यों हो रहा है hashtag S C S T act गलत है ट्विटर पर ट्रेंड। हाल ही में कई विचारधारा के लोगों ने ट्विटर पर hashtag S C S T act गलत है ट्रेंड करवाया। इन लोगों का कहना है कि S C S T act में ज्यादातर मामले गलत होते हैं और सवर्ण जातियों को झूठे आरोप में फंसाया जाता है। और इनका तो ये भी कहना है कि अब रिजर्वेशन खत्म हो जाना चाहिए क्योंकि ज्यादातर रोजगार यह आरक्षण वाले ले जा रहे हैं, जिस वजह से हमारे लिए अब रोजगार नहीं बचा है। सबसे पहले आपको बताते हैं कि S C S T act आखिर है क्या। S C S T act एक संसद द्वारा पास किया हुआ कानून है जिसका पूर्ण अर्थ the scheduled caste and the scheduled tribes prevention of atrocities act है। हाल ही में राजस्थान पुलिस ने मीडिया में एक डेटा शेयर किया जिसके अनुसार 40% S C S T act के मामले झूठे थे, लेकिन साथ में उन्होंने ये भी बताया कि एस सी एस टी पर प्रताड़ना के मामले 7% के दर से बढ़े हैं। लेकिन एन सी आर बी 2019 की रिपोर्ट को माने तो एस सी एस टी पर अत्याचार के मामले 26% से बढ़े हैं। और यही नहीं, ऐसे लाखों केस हैं जिन पर एफ आई आर रजिस्टर ही नहीं की गई है। देश में एस सी एस टी महिलाओं से बलात्कार के मामलों में राजस्थान पाँच सौ चौवन के आंकड़े से नंबर एक पर है, उत्तर प्रदेश पाँच सौ सैंतीस के आंकड़े से दूसरे नंबर पर है और मध्य प्रदेश पाँच सौ दस के आंकड़े के साथ तीसरे नंबर पर है। आज भी गौ रक्षा के नाम पर दलितों पर अत्याचार के कई घटनाएं सामने आ रही हैं। हाल ही में दलित महिला के साथ एक सामूहिक बलात्कार का मामला सामने आया, जिसमें बरेली के एसएसपी रोहित सिंह सजवान ने आईपीसी की धारा तीन सौ छिहत्तर डी के साथ एससी एसटी एक्ट के तहत प्राथमिकी दर्ज कर तुरंत गांव में टीम भिजवाई। अब आपको बताते हैं कि एससी एसटी ओबीसी वर्ग के कितने प्रतिशत लोग सरकारी नौकरियों में हैं। Department of social justice and empowerment की माने तो अठहत्तर मंत्रालयों और विभागों ने बताया कि एससी के 17.49%, एसटी के 8.47% और ओबीसी के 21.57% लोग केंद्र सरकार में कार्यरत हैं और लगभग यही हाल राज्य सरकारों का भी है। अगर हम इन सबको जोड़ें तो यह कुल 47.57% होता है, जो कि 50% से भी कम है और भारत में इनकी आबादी लगभग 70% है। इसके विपरीत स्वर्ण जाति की कुल आबादी 30% के करीब है और ये लगभग बावन प्रतिशत के करीब सरकारी नौकरियों में है। तो ये कहना गलत होगा कि आरक्षण के कारण नौकरियां खत्म हुई हैं। भारत की ज्यादातर सरकारी नौकरियों में पकड़ स्वर्ण जाति की है, इसलिए वह दलितों को आने नहीं देना चाहते। और अगर रिपोर्ट्स की माने तो दलितों को ज्यादातर डी ग्रुप की नौकरियां जैसे कि साफ सफाई और चपरासी की ही मिलती है, इसलिए वह पैसे तो कमा लेते हैं परंतु समाज में उन्हें वह सम्मान नहीं मिल पाता। भारतीय मीडिया में पिछड़ी जाति के पत्रकार पाँच परसेंट से भी कम है। कुछ स्वर्ण जाति के परिवारों का पूरे भारतीय मीडिया जगत पर नियंत्रण है, जिस कारण पिछड़े जाति के लोगों पर हो रहे बहुत से अत्याचारों पर मीडिया कवरेज ही नहीं हो रहा है।
इस कारण भारतीय मीडिया में आज भी आरक्षण की जरूरत है। SC/ST एक कानूनी व्यवस्था है जिसके अंतर्गत पिछड़ा वर्ग अपने न्याय के लिए लड़ रहा है। पिछड़ा वर्ग किसी को हीन भावना से नहीं देखता, बल्कि वह चाहता है उन पर हो रहे अत्याचारों के मामलों को वैसे ही सरकार सुने और न्याय करे जैसे बाकी वर्गों का किया जाता है। इसलिए पिछड़ा वर्ग, दलित वर्ग गुहार करता है। अन्य जानकारी के लिए देखते रहिए दलित टाइम्स। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और हमारी नई वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।